उत्तरकाशी में फंसे हुए मजदूरों की सलामती के लिए पूरा देश दुआएं कर रहा है और Rescue Operation लगातार चल रहा है। इसी Rescue Operation की दो तस्वीरें आपके सामने, वो तस्वीरें आपके सामने रखते हैं जिसमें आपको समझ में आएगा कि Rescue Operation किस तरीके से चल रहा है। एक एक्सक्लूसिव वीडियो IndiaTV के पास है जो tunnel में कैसे ड्रिलिंग का काम दोबारा शुरू हो चुका है उसकी कहानी बयां कर रहा है। tunnel में ड्रिलिंग का काम दोबारा शुरू हो चुका है। Rescue Operation की एक्सक्लूसिव तस्वीरें IndiaTV के पास है जिसमें साफ दिख रहा है कि कैसे पाइप को काटकर निकाला गया जो ड्रिलिंग के रास्ते में बाधा बना हुआ था। तो जो पाइप ड्रिलिंग होने से रोक रहा था, जिस पाइप की वजह से रेस्क्यू करने में दिक्कत आ रही थी, उस पाइप को काटकर बाहर निकाल लिया गया है और ये उसी वक्त की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। इसी तरह से tunnel में फंसे मजदूरों को पाइप के जरिए भी बाहर निकाला जाएगा। तो देखिए पाइप डाली जा रही है और अभी दो पाइप का डलना बाकी है। जैसे ही दो पाइप डलेंगी वैसे ही दो मजदूरों को पाइप के जरिए, जो फंसे हुए मजदूर हैं इकतालीस मजदूर, उनको बाहर निकालने का काम किया जाएगा। कैसे काम चल रहा है वो आप तस्वीरों को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं। दो तस्वीरें आपके सामने हैं। एक तरफ पाइप कैसे काटी गई और उस पाइप को कैसे बाहर निकाला गया वो तस्वीर आपके सामने है, और दूसरी तरफ काम कैसे हो रहा है, पाइप को डालकर उसकी मदद से कैसे मजदूरों को बाहर निकाला जाएगा वो भी आपके सामने है। और देखिए ये वो एक्सक्लूसिव वीडियो है जिसे देखकर आप ये अंदाजा लगाएंगे कि मजदूरों को पाइप के जरिए बाहर कैसे निकाला जाएगा। ये मोटी मोटी पाइप अंदर डाली जा रही है और इन पाइप के जरिए मजदूरों को बाहर निकाला जाएगा। इसीलिए समझा जा रहा है कि छह बजे तक मजदूरों के पास तक रेस्क्यू दल पहुंच जाएगा और फिर उन्हें बाहर निकालने में आठ बजे तक का समय हो सकता है, क्योंकि इकतालीस मजदूर हैं, एक एक करके मजदूरों को पाइप से बाहर निकाला जाएगा। ये ठीक मजदूरों तक पहुंचने से पहले ड्रिल की जा रही है। आप इसे रिहर्सल कह सकते हैं, आप इसे प्रैक्टिस कह सकते हैं। ये किया जा रहा है रेस्क्यू दल की तरफ से। इसके अंदर से मजदूर आपको बाहर आता हुआ नजर आ रहा होगा, यानी एक शख्स बाहर आता हुआ नजर आ रहा होगा। ये ड्रिल इस वजह से की जा रही है कि जब ये पाइप मजदूरों तक पहुंच जाए उस वक्त कोई दिक्कत सामने ना आए और आराम से, बड़े ही आराम से इकतालीस लोग जो अंदर फंसे हुए हैं उन्हें बाहर निकाला जाए। अभी तक आपके जहन में ये सवाल होगा कि पाइप डालने का मकसद क्या है, पाइप अगर अंदर जा रहा है तो पाइप के जरिए मजदूर कैसे बाहर आएंगे। तो इन तस्वीरों को देखकर आपको ये समझ में आ जाएगा, आपके आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे कि इन पाइप की लंबाई और चौड़ाई इतनी रखी गई है कि बड़े ही आराम से जो मजदूर अंदर फंसे हुए हैं उन्हें बाहर निकाला जा सके। दो तस्वीरें आपके सामने हैं। एक तरफ पाइप को कैसे काटा गया, वो पाइप जो कि इस Rescue Operation में बाधा बन रही थी, वो पाइप कैसे काटी गई, उसे कैसे अपने रास्ते से रेस्क्यू दल ने हटाया, और दूसरी तस्वीर मजदूरों को बाहर निकालने की ड्रिल की जा रही है।
यानी अब ये Rescue Operation अपने अंतिम चरण में पहुंच चुका है। बहुत नजदीक मजदूरों तक रेस्क्यू दल पहुंच चुके हैं। आपको जानकारी दे दें कि राहत की बात यह है कि अभी जो मलबा बचा हुआ है उस मलबे में कोई मटेरियल नहीं है, यानी कोई लोहा या कोई स्टील नहीं है, जिसकी वजह से समझा जा रहा है कि अब ड्रिलिंग में कोई भी बाधा नहीं आएगी और ऐसे इस पाइप के जरिए मजदूरों को बाहर निकाला जाएगा। मनीष प्रसाद हमारे सहयोगी इस वक्त उत्तरकाशी से हमारे साथ जुड़ गए। मनीष, ये तस्वीरें हम देख रहे हैं जिसमें समझ में आ रहा है कि पाइप अंदर डालने का मकसद क्या है और कैसे मजदूरों को बाहर निकाला जाएगा। क्या अभी कोई मुश्किल सामने है या सारी मुश्किलें आसान हो गई हैं अभी?
प्राची, दो से तीन घंटे का वक्त अभी और लगेगा जब ऑगर मशीन के द्वारा जो आगे का हिस्सा है, जो करीबन आप ये समझ लीजिए कि जिसे चौदह मीटर कहा जा रहा था, उसमें और ज़्यादा जल्द से जल्द उस पूरे एरिया को काटते हुए मजदूरों तक, इकतालीस जो वर्कर्स हैं उन तक पहुंचा जा सकता है। जो इस समय इस प्रोजेक्ट के हेड हैं और जो अंदर टीम मौजूद है इंडियन आर्मी, उसके अलावा जो नवयुगा कंस्ट्रक्शन और उसके अलावा जो एक्सपर्ट्स की टीम है, उनसे हमारी बात हुई। उन्होंने कहा हम पूरी तैयारी कर चुके हैं क्योंकि अब जो प्लेटफॉर्म है वो तैयार हो चुका है और ऑगर मशीन किसी भी वक्त एक से दो घंटे के अंदर चलनी शुरू होगी। चुनौती थी जो लोहे का सरिया और साथ में जो बोल्डर आ रहा था उसको काटने की, इसलिए IndiaTV के पास जो एक्सक्लूसिव तस्वीरें मौजूद हैं उसमें भी वो साफ दिखाई दे रहा है कि भारतीय सेना के साथ जो एक्सपर्ट्स की टीम है वो पूरे एरिया को काट रही है और काटते हुए पाइप को आगे ले जा रही है। और इसीलिए एन डी आर एफ को स्टैंड बाय रहने के लिए कहा गया है। व्हील स्ट्रेचर तैयार करते हुए जो व्हील स्ट्रेचर से मॉक ड्रिल किया गया है, लेकिन उसके बावजूद जो अंदर की चुनौती है वो करीबन छह बजे तक इंतजार करना होगा। टॉप सोर्सेज जो इस समय अंदर ऑपरेशंस में मौजूद हैं उन्होंने हमें कहा है कि आज तीन से चार घंटे के अंदर जल्द ही एक बड़ा ब्रेक थ्रू मिलेगा, क्योंकि आखिरी के जो पांच से छह मीटर हैं वो जो ग्राउंड पेनेट्रेटिंग रडार है उनके द्वारा बिल्कुल क्लियर दिख रहा है कि वहां पे कोई भी जो स्टील या फिर मेटालिक बॉडी नहीं है, जिसकी वजह से वो खोदना बहुत ही आसान होगा। यानी जो पांच मीटर की चुनौती है उसको खत्म करने के लिए करीबन एक से दो और या तीन घंटे का वक्त और लगेगा। और शाम छह बजे के लगभग आप ये मान के चलिए कि ये जो पाइप है वो पूरी तरीके से इंसर्ट होगी, एन डी आर एफ के जवान अंदर जाएंगे, अंदर जाने के बाद जो प्राइमरीली जो फर्स्ट एड है वो दिया जाएगा। अगर किसी की तबीयत खराब हो रही है तो उनके लिए स्ट्रेचर तैयार किया गया है ताकि इसी स्ट्रेचर के जरिए उनको बाहर लाया जा सके। और फिर उसके बाद फर्स्ट एड के तौर पर यहाँ पे प्राइमरी हॉस्पिटल और फिर उसके बाद चल क्या जो चिन्याल सौर है वहाँ पे एक बड़ा हॉस्पिटल सेटअप किया गया। और हमें ये भी बताया गया है कि इस समय जनरल वी के सिंह अब से कुछ देर में अंदर जाएंगे और वहाँ पर पूरा मुआयना करते हुए एक बार फिर से वर्कर से बातचीत करेंगे। तो ये एक बहुत ही निर्णायक समय है जिसमें एक तरफ एन डी आर एफ अपना मॉक ड्रिल कर रही है तो वहीं दूसरी तरफ जो अंदर काम चल रहा है वो पूरी तेजी के साथ है।
बिल्कुल ही मॉक ड्रिल की तस्वीरें सामने हैं और इस मॉक ड्रिल को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि किस तरीके से फिलहाल ये Rescue Operation चल रहा है और किस चरण में Rescue Operation पहुंच चुका है। मनीष, जो पाइप की हम तस्वीरें देख रहे हैं इसके बारे में अगर आप जानकारी दे पाएं, ये कितनी बड़ी पाइप है, कितनी इसकी चौड़ाई है और क्या इसके बारे में अंदर फंसे हुए मजदूरों को भी बताया जा रहा है कि किस तरीके से उन्हें इस पाइप के जरिए बाहर आना है?
देखिए, पहले तो हम आपको बता दें इस समय की तीन बड़ी खबरें। पहली बड़ी खबर, एन डी आर एफ ने मॉक ड्रिल किया है और ये करीबन देर शाम के लगभग का, मतलब कल मॉक ड्रिल किया गया था, ताकि अब, क्योंकि अब करीबन दस से बारह घंटे का वक्त और बाकी है जिसके अंदर ये सभी जो इकतालीस वर्कर्स हैं वो बाहर निकलेंगे। दूसरी बड़ी खबर है, हमारे पास दो तस्वीरें हैं जो अभी के सिचुएशन को बिल्कुल बयां करती है। आप देखेंगे कि उसमें जो मशीन्स हैं वो चल रही हैं, भारतीय सेना के जो ऑफिसर्स और जवान हैं वो उन पर मौजूद हैं, मद्रास सेपर्स जो हैं वो खुद इस रेजिमेंट का नाम है वो यहाँ पर हैं, उसके अलावा एक्सपर्ट्स हैं। दरअसल इसको पूरी तरीके से टनलिंग मेथड के द्वारा ऑगर मशीन के तैयार करने के लिए प्लेटफॉर्म तैयार किया गया है, जिसे पटरी आप समझ लीजिए साधारण शब्दों में।
जी
इसीलिए जो ये पाइप दिखाई दे रही है वो आठ सौ मिलीमीटर की पाइप है, यानी करीबन आप इंचेस के हिसाब से समझे तो बत्तीस से चौंतीस इंच के लगभग की ये पाइप है। इसके अंदर दो पाइप और दिखाई दे रही है, एक पाइप है।
ठीक है, यानी पाइप इतनी मोटी और इतनी चौड़ी, इतनी लंबी है कि बड़ी आसानी से मजदूर इससे बाहर निकल पाएंगे। मनीषा, आप नजर बनाए रखिएगा, लगातार आपसे अपडेट लेते रहेंगे। फिलहाल बहुत शुक्रिया आपका।